हेलो एवरीवन, माइसेल्फ प्रशांत, स्वागत है आप सबका टारगेट आईएएस के यूट्यूब चैनल में। अपनी लूसेंट सीरीज कंटिन्यू हो रही है और लूसेंट के विविध सीरीज में हम आज डिस्कस करेंगे विश्व के विरासत स्थल, यूनेस्को द्वारा जो विश्व विरासत स्थल भारत में है, कुल उनतालीस विश्व विरासत स्थल हैं भारत में, तो उनके बारे में हम थोड़ा विस्तार से चर्चा करेंगे, चित्र, मानचित्र, उनकी स्थिति और एक मैपिंग के माध्यम से, जिससे आशा है कि आपको एक बार देखने के बाद ये वीडियो लगभग सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आप अपनी ज़्यादा क्लैरिटी के लिए वीडियो को दो बार भी देख सकते हैं। क्लियर? तो शुरू करते हैं आज का सेशन। कोई भी समस्या या डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव और विचार प्रस्तुत कर सकते हैं।
हेलो एवरीवन, तो शुरू करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में हम भारत के विश्व विरासत स्थल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में अध्ययन करेंगे। इंडिया में कुल अभी तक उनतालीस विश्व विरासत स्थल हैं जो यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किए गए हैं। क्लियर? तो चलिए, यूनेस्को की लिस्ट में उनतालीस भारत के विश्व विरासत स्थल हैं, ठीक है। और जो ये विश्व विरासत स्थल हैं ये यूनेस्को के कन्वेंशन यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, उसके आधार पे ये शामिल किए जाते हैं, ठीक है। कि जो विश्व की विरासत है, जो सांस्कृतिक शिक्षा या विभिन्न रूप से जो संरक्षण करने योग्य विरासत है, हमारी प्राचीन धरोहर है, उसको उस तरह के जो संस्थान हैं या फिर जो कोई भी स्थापत्य कला है, क्लियर, या कोई विशेष कला है, उसको संरक्षित किया जाता है। क्लियर? तो भारत में अभी तक टोटल थर्टी नाइन हुए हैं, क्लियर, तीस कल्चरल, सात नेचुरल, एक मिक्स्ड और एक अपना कुंभ मेला है, कुल मिला के उनतालीस हैं। और इस विश्व विरासत स्थल की सूची में जो अपना इटली है, ठीक है, इटली देश पहले स्थान पे है, क्लियर। और जो अपना भारत है वो है छठवें नंबर पे, क्लियर। भारत जो है छठवें नंबर पे, six largest number of world heritage site in the world, okay. तो इटली क्या है पहले नंबर पे और भारत क्या है छठवें नंबर पे, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं आज के भारत के प्रमुख संस्थानों संस्थान और स्थान के बारे में। तो अपना है पहला ताजमहल, क्लियर। ताजमहल जो विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल हुआ था वो था उन्नीस सौ तिरासी में, क्लियर। उन्नीस सौ तिरासी में कौन बनवाया था आप लोग जानते हैं, शाहजहाँ ने बनवाया था, क्लियर। ये बन के कंप्लीट हुआ था सोलह सौ तिरपन में और आज वर्तमान में अंठावन बिलियन के लगभग की संपत्ति की कीमत है इसकी, ठीक है। ये यमुना नदी के किनारे है, ठीक है। और jewel of Muslim art of India, ठीक है, क्लियर।
जो मुस्लिम कला का मोती इसको कहा जाता है। ओके, अगला है अपना खजुराहो मंदिर। खजुराहो के मंदिर देखिए विश्व विरासत स्थल की सूची में पहले नंबर पे हैं। क्लियर, ये आपने देखे होंगे, खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में आता है। क्लियर, इसमें याद रखेंगे कि लगभग पचासी मंदिर हैं। क्लियर, और ये शामिल किया गया था विश्व विरासत स्थल की सूची में उन्नीस सौ छियासी में। क्लियर, ताजमहल था उन्नीस सौ तिरासी में और ये कब हुआ था खजुराहो उन्नीस सौ छियासी में। पॉइंट क्लियर, ओके। इसको बनवाया किसने था? तो चंदेल वंश के राजाओं ने बनवाया था। क्लियर, ये और इसकी टाइमिंग याद रखेंगे, टाइमिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार Vyapam के भी पटवारी के एग्जाम में भी आए थे, उन्नीस सौ पचास से दस सौ पचास सी, ठीक है, उन्नीस सौ पचास से दस सौ पचासवीं ईस्वी के मध्य इसको बनवाया गया था। क्लियर, चंदेल वंश के राजाओं ने बनवाया था और इसमें लगभग पचासी मंदिर मंदिर टोटल हैं। क्लियर, ये खजुराहो में है, छतरपुर जिलों में है। इसमें ये भी ध्यान रखें किस किस हिंदू के मंदिर हैं, जैन के नंबर मंदिर हैं। क्लियर, इस चीज़ को आप अच्छे से याद रखेंगे। ओके, अगला है अपना हम्पी कर्नाटक। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी रहा है हम्पी कर्नाटक। क्लियर, हम्पी कर्नाटक ये विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। क्लियर, विश्व विरासत स्थल की सूची में ये कब शामिल हुआ था? उन्नीस सौ छियासी में, यानी कि खजुराहो के साथ ही, इसको याद रखेंगे। क्लियर, ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी रहा है। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे। द्रविडियन आर्ट और स्टाइल, यानी विजयनगर साम्राज्य उस समय का सबसे समृद्ध साम्राज्य था। क्लियर, तो इस चीज़ के लिए याद रखेंगे। इसके जो बहुत सारी आपको चीज़ें मिल सकते हैं, विट्ठल स्वामी का टेम्पल जो है, पट्टाभिराम का मंदिर है, ठीक है, पट्टाभि टेम्पल कॉम्प्लेक्स है, लोटस महल कॉम्प्लेक्स है। Clear, okay, several puras of bazaars surrounding the temple complex, जो उस समय के जो राजघराना था उसको बाजार और विभिन्न प्रकार के मंदिर घेरे हुए रहते थे। क्लियर, तो उन्नीस सौ छियासी में हम्पी है कहाँ, ये भी याद रखेंगे, कर्नाटक में है। क्लियर, कर्नाटक में हम्पी उन्नीस सौ छियासी में शामिल हुआ था, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी रहा है। ओके, अगला आता है अपना अजंता की गुफाएं। क्लियर, अजंता की गुफाएं हुई थी शामिल विश्व विरासत स्थल में उन्नीस सौ तिरासी में। क्लियर, ओके, विश्व विरासत स्थल की सूची में अजंता की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी में शामिल हुई थी और ये महाराष्ट्र में है। Okay, one of the first world heritage sites in India, the Ajanta caves date back around second and B C E. ठीक है, तो दूसरी जो ईसवीं सदी थी, मतलब ईसा पूर्व दूसरी सदी से छः सौ पचासवीं सदी तक ये चीज़ें चल रही थी। ठीक है, इसमें इकतीस rock cut Buddhist cave mountains हैं। ठीक है, मॉन्यूमेंट्स जो इनके बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स हैं वो कितने हैं, इकतीस। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे। ओके, ओके, अब अपन आते हैं अपनी इस अजंता के बाद एलोरा, इसी के साथ लगी हुई चीज़ें हैं। क्लियर। तो आज एलोरा की है उन्नीस सौ तिरासी में ही, उन्नीस सौ तिरासी में एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र में ही हैं। क्लियर। ये इसका एक व्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके, औरंगाबाद ज़िले में है ये, औरंगाबाद ज़िला महाराष्ट्र, एलोरा। ओके, और ये भी पत्थरों को काट करके गुफाएं थी, जैसे मान लीजिए पहाड़ी में लंबाई में काट दिया जाए और इस तरह उसकी मंदिर बना दिया जाए, तो ये पत्थरों को काट करके मंदिर बनाए गए थे। इसमें हिंदू, बुद्ध और जैन, क्लियर, इन तीन मतों के मंदिर उपलब्ध हैं। ओके, तो इसको आप याद रखेंगे। क्लियर। ओके, अगला है अपना बोध गया बिहार। बोध गया बिहार जो विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल हुआ है 2002 में। बुद्ध बोध गया इसलिए भी प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ पे बौद्धों का एक प्रमुख स्थल भी रहा है, प्राचीन काल से आज भी रहा है। ठीक है, यहाँ बोधि वृक्ष के नीचे जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने प्रवचन दिया था। क्लियर। तो इस चीज़ इस चीज़ के लिए अपने को याद रखना है। ठीक है, और बौद्ध वृक्ष बोध गया में ही इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्लियर। तो इसलिए ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। क्लियर। तो बोध गया में है ये वर्ष 2002 में, ठीक है, वर्ष 2002 में विश्व विरासत की स्थल में स्थल की सूची में शामिल हुआ था। क्लियर। यहाँ पे महाबोधि टेम्पल भी है, the Vajrasana sacred Bodhi tree and other six sacred sites of Buddha enlightenment. ठीक है, बुद्धा's इनलाइटमेंट यानी बुद्धा को ज्ञान प्राप्त हुआ था। ठीक है, इस जगह पर surrounded by numerous ancient votive stupas. Clear. Owing to all the factors Bodh Gaya is considered to be the holiest pilgrimage spot of Buddhist. Okay, तो ये जो पिलग्रिमेज का मतलब ये होता है कि आप यदि धार्मिक यात्रा पे जा रहे हैं, क्लियर, तो उसको बोलते हैं पिलग्रिमेज। क्लियर। तो ये है पटना बिहार, बोध गया 2002 में शामिल हुआ था। ओके, अगला है अपना सन टेम्पल यानी कि सूर्य मंदिर। सूर्य मंदिर ब्लैक पगोडा कहा जाता है, याद रखेंगे। क्लियर। कलिंग आर्किटेक्चर का बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण है। ओके, और ये बनवाया कितने था, इस इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे कि गंग वंश के राजा ने बनवाया था। ठीक है, नरसिंह देव प्रथम, नरसिंह देव प्रथम गंग वंश के थे, इन्होंने सूर्य मंदिर बनवाया था। और ये जो यूनेस्को साइट में शामिल हुआ था 1984, ओके, उन्नीस सौ चौरासी। क्लियर। इस चीज़ को आप याद रखेंगे। अधिक जानकारी के लिए आपको पीडीएफ ग्रुप में दे दी जाएगी, तो आप इसको और भी डिटेल से पढ़ सकते हैं यदि कोई इंटरेस्टेड ज़्यादा है तो। ओके, अगला है अपना रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स यानी कि दिल्ली का लाल किला। ओके, शाहजहानाबाद पुराना था नाम। क्लियर। लाल किला जब आगरा से दिल्ली राजधानी शिफ्ट की गई थी तब ये बनाया गया था शाहजहाँ के द्वारा। क्लियर। तो शाहजहानाबाद भी इसको जाना जाता था, शाहजहाँ के द्वारा इसको बनवाया गया है। क्लियर। इस चीज़ को याद रखेंगे। और ये जो उदाहरण है इसमें इंडो इस्लामिक शैली का ही उदाहरण है। क्लियर। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, प्राइवेट पवेलियन है, दीवान आम है, दीवान खास है। ओके, तो ये जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे के द्वारा डायरेक्ट देखरेख में रहता है, शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। आगरा से दिल्ली जब राजधानी शिफ्ट हुई थी तब इसको बनवाया गया था। ओके, शाहजहाँ के द्वारा। और इसको जो अपने यूनेस्को साइट में शामिल किया गया था 2007।
क्लियर, 2007 में लाल किला को यूनेस्को साइट में शामिल किया गया था। ओके, अगला है अपना सांची, मध्य प्रदेश, इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ नवासी में ये शामिल हुआ था। ओके, और यहाँ पे महामोगलियान की अस्थियों को स्तूप के बीच में शामिल किया गया है। सांची विदिशा जिले में है, भोपाल के नज़दीक है, इस चीज़ को याद रखेंगे। इसको मेन इंपॉर्टेंट जो समय है उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, इस चीज़ को याद रखेंगे। ओके, आप यदि मध्य प्रदेश के अंदर तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की तो आपको ये सांची के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी है, ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ नवासी। ओके, अगला है अपना Chola temple. Clear, Chola temple जो सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये कई बार आपने देखा होगा बृहदेश्वर मंदिर, ठीक है, गंगई कोंड चोल वेश्वरम का मंदिर, ठीक है, ओके, और तंजावुर का मंदिर, क्लियर। तो इस चीज़ के बारे में आपको याद रखिए कि जो चोल मंदिर है उन्नीस सौ सतासी में कुछ मंदिरों को शामिल किया गया था, क्लियर, उसके बाद कुछ मंदिरों को 2004 में, ओके, तो 1987 एंड 2004 में ये शामिल किए गए थे चोल के मंदिर। ओके, गंगई कोंड चोलपुरम के द्वारा ये आ, मतलब कि उस समय पे आ, मंदिर जो था ये फेमस था। ओके, तो ये अपना राजराज प्रथम के द्वारा बनवाया गया था, इस चीज़ को भी याद रखेंगे। ये चोल आर्किटेक्चर का प्रमुख नमूना भी है, ठीक है, ओके। तो जो पैट्रोनाइज्ड किया था राजेंद्र प्रथम ने, यानी कि जो गंगई चोलपुरम मंदिर था इसको संरक्षण दिया था राजेंद्र प्रथम ने, उन्हीं ने ही बनवाया था और ये जो लॉर्ड शिवा यानी कि भगवान शिव को समर्पित था। ओके, इस तरह की चीज़ें आपको याद रखनी है, जो छोटी छोटी जुड़ी हुई चीज़ें हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ। उन्नीस सौ सतासी, दो हज़ार चार याद रखेंगे समय। ओके, अगला है अपना Kaziranga wild life sanctuary. Okay, तो कांजीरंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सब जानते हैं असम में है और उस समय पे यहाँ पे एक सींग एक सींग वाले गेंडे पाए जाते हैं। उन्नीस सौ पचासी में इसको शामिल किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। ओके, इसमें एक समय की ये बताया जाता कि ला, जो लॉर्ड कर्जन थी उनकी वाइफ आई थी और उनको देखने को नहीं मिला था ये एक सींग वाला गेड़ा, तो इसको संरक्षित करने के लिए इन्होंने पहली बार प्रयास किया था और तब से कांजीरंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये पाया जाने लगा है और उसको संरक्षित किया जाने लगा। ये मुख्य रूप से ज़्यादा चर्चा में रहता है। बरसात के समय में अभी भी यहाँ कई जानवरों की मृत्यु हो गई है क्योंकि ब्रह्मपुत्र नदी का मुख्य बहाव स्थल भी है। ओके, चलिए अगला है अपना group of monuments of Mahabalipuram, Tamil Nadu. Tamil Nadu के महाबलीपुरम मंदिर उन्नीस सौ चौरासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किए गए थे। क्लियर, चेन्नई के पास है ये। ओके, और समय ये जरूर याद रखेंगे उन्नीस सौ चौरासी। क्लियर, उन्नीस सौ चौरासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किए गए थे। महाबलीपुरम के मंदिर पल्लव डायनेस्टी यानी कि पल्लव वंश के आर्किटेक्चर के नमूने हैं। क्लियर, यानी कि पल्लव शासनकाल में इनको बनवाया गया था महाबलीपुरम उन्नीस सौ चौरासी, तमिलनाडु। ओके ओके, चलिए अगला अपना है सुंदरबन नेशनल पार्क। सुंदरबन पश्चिम बंगाल सब जानते हैं, यहाँ पे बंगाल टाइगर भी पाया जाता है, साल्ट वाटर के लिए भी ये प्रमुख है। क्लियर, तो सुंदरबन को उन्नीस सौ सतासी में उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। ओके, उसके बाद आता है अपना हुमायूं का मकबरा। दिल्ली में बहुत ही खूबसूरत जगह है ये, कभी आप जाएं तो ज़रूर घूमें।
जो हुमायूं का मकबरा है इसे उन्नीस सौ तिरानवे में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, 1993 में। ठीक है, बेगम बेगा ने इसको बनवाया था पंद्रह सौ पैंसठ से पंद्रह सौ बहत्तर के बीच। ओके, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। क्लियर, और है कहाँ हुमायूं का मकबरा? दिल्ली में। इस चीज़ को याद रखेंगे, कई बार परीक्षाओं में भी आ चुका है। ओके, जंतर मंतर जयपुर, क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे। जंतर मंतर 2010 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। क्लियर, और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि महाराज जय सिंह द्वितीय ने, ठीक है, महाराजा जय सिंह ने, क्लियर, उन्होंने इस चीज को, इस जंतर मंतर को बनवाया था, जो एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी थी, यानी कि खगोलीय ऑब्जर्वेटरी थी, जहाँ से तारों और चंद्रमा की विभिन्न गतिविधियों का अध्ययन किया जाता था। ठीक है, प्राचीन ज़माने में राजस्थान के सवाई जय सिंह के द्वारा ये बनवाया गया था। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे, सवाई जय सिंह के द्वारा। क्लियर, तो सवाई जय सिंह के द्वारा सत्रह सौ अड़तीस में इसको बनवाया गया था। क्लियर, जंतर मंतर। ओके, मध्य प्रदेश में भी एक जंतर मंतर है, आप कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं यदि आपको पता है तो। ओके, अगला है अपना आगरा का किला। आगरा का किला उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। क्लियर, आगरा का किला वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे कि इस किले में भी ये दीवाने आम दीवाने खास हैं, मोती मस्जिद है और नगीना मस्जिद है। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे, ये कई बार परीक्षाओं में आया भी है, नगीना मस्जिद। क्लियर, ओके, अगला है अपना फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश। क्लियर, जब अकबर की विजय के उत्सव पर यह बनवाया गया था फतेहपुर सीकरी। क्लियर, तो फतेहपुर सीकरी उन्नीस सौ छियासी में विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे अपन। ठीक है, यहाँ भी जामा मस्जिद है, बुलंद दरवाज़ा है। क्लियर, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। पंचमहल, जोधाबाई का महल भी यहीं फतेहपुर सीकरी में ही है। क्लियर, और इसी जगह से नवरत्न के यानी कि जो नवरत्न थे अकबर के दरबार के, उनकी शुरुआत मानी जाती है कि यहीं से प्रेरणा लेके उनको रखा गया था। ओके, फतेहपुर सीकरी। रानी की बाव पाटन गुजरात, कई बार परीक्षाओं में आया भी है। अभी ये कुछ दिन पहले ही 2014 में रानी की बाव पाटन को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है। ये विश्व के सबसे उम्दा जल संरक्षण और जल की व्यवस्था कैसे की जाती थी पहले प्राचीन शहरों में, इस पर ये आधारित जगह है गुजरात में। 2014 में इसको शामिल किया गया था। क्लियर, तो इस चीज़ को याद रखेंगे। रानी की वाव well known for stepped corridors. ठीक है, इसमें सीढ़ियों में बनी हुई, जैसे बावली होती है अपने यहाँ, बावली जिसको बोलते हैं गाँवों में, ठीक है, तो इस पे ये बनी थी। ये तीसरी मिलेनियम में, तीसरी शताब्दी की ये जो रचना थी, क्लियर, सोलंकी वंश के टाइम पे गुजरात में ये प्रचलित थी। क्लियर, इस चीज़ को याद रखेंगे। पाटन गुजरात 2014, रानी की बाव। ओके, अगला है group of monuments of Pattadakal. ठीक है, पट्टादकल की यानी कि जो कर्नाटक में उन्नीस सौ सतासी में, क्लियर, उन्नीस सौ सतासी में इस पट्टादकल के क्षेत्र की यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। जो पट्टादकल के जो आर्किटेक्चर है ये चालुक्य वंश के प्रमुख है, ठीक है। चालुक्य वंश के शासनकाल की रचना है ये, ठीक है। Chalukya style of architecture and originated in Aihole, ठीक है, ऐहोल साम्राज्य और चालुक्य साम्राज्य में, ठीक है, ओके। और ये मिक्सचर किसका है? नागर और द्रविडियन स्टाइल आर्किटेक्चर का, इस चीज़ को याद रखेंगे, ओके। यहाँ के जो प्रमुख मंदिर हैं वो चंद्रशेखर है, मल्लिकार्जुन मंदिर है, Kashi Vishwanath temple, Jagannath temple, Jain temple and many more, okay. चलिए, तो अपन ने बताया पट्टादकल की पट्टादकल का जो आर्किटेक्चर है वो उन्नीस सौ सतासी में विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है, ओके। अगला है अपना एलिफेंटा केव, महाराष्ट्र, मुंबई, क्लियर। इस चीज़ को याद रखेंगे, एलिफेंटा की गुफाएं मुंबई से मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर हैं। इस चीज़ को याद रखेंगे, कई बार परीक्षाओं में आया हुआ है कि मुंबई के नज़दीक कौन सी है, एलिफेंटा, एलोरा, ठीक है, अजंता, तो कौन सी है? एलिफेंटा, क्लियर, मुंबई के आसपास की जगह है, क्लियर। ये बुद्धिस्ट केव है, ठीक है, यानी कि गुफाएं हैं, इस पर बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट प्रतिमाएं, बुद्धिस्ट भगवान बुद्ध को प्रार्थना याचना करते हुए दिखाया जाता है, क्लियर। इस चीज़ को याद रखेंगे, एलिफेंटा केव महाराष्ट्र, ओके। अगला है अपना नालंदा महाविहार, ठीक है, नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार, ओके। तो जो अपना नालंदा बिहार है वो 2016 में इस स्थान को विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल किया गया था, क्लियर, दो हज़ार सोलह में, क्लियर। तो 2016 में इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया, इस चीज़ को आप अच्छे से दिमाग में रख लेंगे, ओके। ये भी एक बुद्धिस्ट साइट रहा है, ओके। अगला है अपना छत्रपति शिवाजी सीएसटी टर्मिनस, जिसको अपन जानते हैं, जहां से बम्बई के लिए ज़्यादातर गाड़ियां निकलती हैं, ठीक है, अपने क्षेत्र से। सीएसटी छत्रपति शिवाजी टर्मिनस इसको बोलते हैं, क्लियर। इसको विश्व विरासत स्थल की शामिल सूची में शामिल किया गया है 2004 में, ओके। इस चीज़ को याद रखेंगे अपन, ओके। इसको पहले विक्टोरिया टर्मिनस के नाम से भी जाना जाता था, क्लियर। ये हेडक्वार्टर है सेंट्रल रेलवे इन मुंबई का, ये भी याद रखेंगे, केंद्रीय रेल बॉम्बे, ठीक है, सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय मुंबई में है, ओके। तो ये शामिल कब किया गया था? 2004 में, क्लियर, ओके। अगला है अपना माउंटेन रेलवे इंडिया, ठीक है, दार्जिलिंग हिमा-, हिमाचल में। तो इस चीज़ को याद रखें, माउंटेन रेलवे चलती कहाँ है? दार्जिलिंग हिमालय, ठीक है, ओके। कालका शिमला रेलवे, इसको भी जाना जाता है। तो माउंटेन रेलवे 1999 में, 2005 में, ठीक है, 1999, 2005 में कुछ, और उसके बाद 2008 में फाइनली कुछ जगह को शामिल किया गया था विश्व विरासत स्थल में, ओके। चलिए अब अपन आते हैं कुतुब मीनार, ठीक है। कुतुब मीनार को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है उन्नीस सौ तिरानवे में, क्लियर।
किसने बनवाया, कब बनवाया, ये सब आप लोग जानते हैं, ठीक है। कुतुब, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको शुरू किया था बनवाना, ओके, इस चीज़ को याद रखेंगे। और कई बार ये कि किसकी याद में बनवाना शुरू, तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, क्लियर, इनके याद में इन्होंने बनवाना शुरू किया गया था। ये संत थे, ठीक है, सूफी संत थे, क्लियर। तो ये कुबुत इस्लाम, कुबुत उल इस्लाम मस्जिद भी इन्होंने बनवाई थी, क्लियर, ओके। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे, क्लियर, इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद रखेंगे। कुतुबुद्दीन एक जो ममलूक डायनेस्टी का था, इस चीज़ को भी दिमाग में अच्छे से रख लीजिएगा, ओके। इसकी लंबाई कभी कभी पूछता है तो तिहत्तर मीटर कुतुब कुतुब मीनार की याद कर सकते हैं आप, ओके। चलिए, इल्तुतमिश ने इसको निर्माण पूरा कराया था, ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। शुरुआत किसने कराई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और निर्माण किसने पूरा कराया था? इल्तुतमिश ने, ओके। अगला है अपना Champaner Pavagadh archaeological park Gujarat. Champaner Pavagadh archaeological park को 2004 में विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। इसलिए ऐसा इसलिए है कि ये जो आर्कियोलॉजिकल पार्क है इस पर क्या है कि बहुत सारी मस्जिदें हैं, मंदिर हैं, ठीक है, मकबरे हैं, मॉस्क, टेम्पल्स, टॉम्स, गेटवेज, ठीक है, fortress and walls, palaces and pavilions, helical wells, customs houses of belong to sixteen century, यानी सोलहवीं शताब्दी में जो समय के जो प्रथागत मकान थे वो इस क्षेत्र में हैं, ठीक है। तो ये archaeological park UNESCO world heritage site में शामिल किया गया था, ठीक है। पंचमहल डिस्ट्रिक्ट, ओके, जो गुजरात का है, वहाँ ये जगह है, ओके ओके। चलिए अगला है अपन great Himalayan national park. Great Himalayan national park Himachal Pradesh में है, इस चीज़ को याद रखेंगे अपन, ठीक है। कई बार परीक्षाओं में ये आया भी है। इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। ये मध्य हिमाचल प्रदेश के कुल्लू क्षेत्र में है, क्लियर। ये हिमालय से लगा हुआ बिल्कुल क्षेत्र है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क किस प्रदेश में है, यानी कि हिमाचल प्रदेश में, ओके। अगला है अपना hill forts of Rajasthan, Rajasthan के पहाड़ी किले। कई बार परीक्षाओं में ये आया हुआ है कि राजस्थान के पहाड़ी किलों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो आप ये याद रखिए कि राजस्थान के पहाड़ी किलों की संख्या है छः, पॉइंट क्लियर। उसके बाद कब शामिल किया गया इनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में सूची में, तो 2013 में, क्लियर। जितने भी किले हैं, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, रणथंभौर, जैसलमेर, आमेर, गांगनौर, रानी की बा सॉरी गा, गांगनौर, ठीक है। तो गांगरोन किला तक ये छः हैं, ठीक है। तो छः के छः किलों को आप याद रखेंगे अच्छे से, ओके। चलिए, तो इस चीज़ को याद रखेंगे। और ये कब शामिल किया गया था? 2013, मैंने बता दिया है, ओके। अगला है अपना चर्चेस ऑफ कोवेनेंट्स गोवा, ठीक है। तो जो गोवा के चर्च थे इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। तो वर्तमान समय में ही इसको गोवा के प्रमुख चर्चों को शामिल किया गया था, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। ये रोम ओरिएंट का था, ठीक है, रोमन स्टाइल के ये चर्च थे, क्लियर। और चर्च क्या होते हैं ये आपको पता है, क्लियर। और सबसे ज़्यादा इस चीज़ को भी याद रखेंगे कि जो ये गोवा का चर्च था ये पुर्तगीज़, गोवा में किसका शासन था, पुर्तगालियों का ही, ठीक है। तो पुर्तगाली के समय पे ही ये बनवाया गया था, क्लियर। तो उस समय पे जो आए थे, जो इनकी मतलब इस चर्च में जो प्रतिमा थी फ्रांसिस जेवियर की, ठीक है, संत जेवियर जो सबसे पहले आए थे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि जो गोवा के चर्च थे, ठीक है, churches and convents of Goa, इनको भी विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। ओके, अब इसके बाद आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो मध्य प्रदेश की परीक्षाओं में सबसे ज़्यादा भी पूछा गया है, भीम बैठका, ठीक है। भीम बैठका की गुफाएं हैं, 2003 में इनको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था। विंध्य की पहाड़ी में है, ठीक है, विंध्य माउंटेन्स, ठीक है, तो विंध्य की पहाड़ियों में है ये, ठीक है, दक्कन का पहाड़ का क्षेत्र है। 2003 में इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था। ओके, भीम बैठका, ओके, होशंगाबाद जिले में आता है अपना ये। ओके, अगला है अपना Manas wild life sanctuary. Manas wild life sanctuary सब लोग आप जानते हैं, असम, ठीक है। तो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यह पक्षी विहार टाइप का है एक, क्लियर। तो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को तो 1985 में विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था, 1985। ओके, इस चीज़ को याद रखेंगे। ओके, चलिए अगला अगला अपन आते हैं Keoladeo national park. Keoladeo national park कई बार परीक्षाओं में आया हुआ है। पहली चीज़ तो अपन ये जान लेते हैं कब इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया, तो ये शामिल किया गया था 1985 में केवलादेव। इसमें एक प्रश्न ये भी आया था साइब-, साइबेरियन क्रेन, ठीक है, साइबेरियन सायरस जो है ये यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है, इसका ये प्रमुख क्षेत्र भी है। केवलादेव ये राष्ट्रीय उद्यान है क्या, इस चीज़ को भी याद रखेंगे। तो यह है राजस्थान भरतपुर जिले में। ओके, और शामिल कब किया गया था, जैसा मैंने आपको बताया 1985 में। ओके, अगला अपन आते हैं नंदा देवी, सॉरी वेस्टर्न घाट, ठीक है। तो पश्चिमी घाट को कब शामिल किया गया था, 2012 में, क्लियर। पश्चिमी घाट सबसे जो हरा भरा क्षेत्र है भारत का, और इस चीज़ को भी याद रखेंगे कि कितने राज्यों में आता है, केरला, कर्नाटक, तमिलनाडु और महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये चार राज्यों में फैला हुआ है, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में। ओके, चलिए अगला है अपना Kanchenjunga national park. Kanchenjunga national park है अपना सिक्किम में, ठीक है। इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया 2016 में, ठीक है। 2016 में कंचनजंगा नेशनल पार्क परीक्षाओं में ये भी आया हुआ है किस राज्य में है, क्लियर। कंचनजंगा तीसरी हाईएस्ट पीक है, मतलब कि जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, वो तीसरी है, क्लियर। भारत की कौन सी है ये आपको मैंने पिछले भी लेक्चरों में बताया, के टू। ओके, अगला है अपना कैपिटल कॉम्प्लेक्स चंडीगढ़, ठीक है। कैपिटल कॉम्प्लेक्स चंडीगढ़ को 2016 में विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। तो कर्बूजियर ने इसको बताया था, ली कर्बूजियर ने इस कॉम्प्लेक्स को बनवाया था, क्लियर। तो 2016 में इसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। ओके, अगला है अपना historic city of Ahmedabad. Ahmedabad को विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया अभी लेटेस्ट 2017 में। ओके, 2017 में जो अहमदाबाद का प्राचीन शहर है, ठीक है, उसको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है 2017 में। उसके बाद आता है Victorian art deco एने ensembles of Mumbai, इसको 2018 में विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। क्लियर, इसको आप याद रखेंगे 2018 में, ठीक है। तो विश्व विरासत स्थल की सूची में Victorian and art deco ensembles, clear, तो इसको शामिल किया गया है कब, 2018 में। Okay, point clear, Victorian art, इस चीज़ को याद रखेंगे। ये अरब सागर से सटा हुआ क्षेत्र है। इसके बाद आता है पिंक सिटी जयपुर, कई बार परीक्षाओं में आया है और आप ये याद रखेंगे, इससे कंफ्यूज नहीं होंगे कि प्राचीन रूप से नहीं, इसको 6 जून 2019 को, ठीक है, ये लगभग संभावित क्वेश्चन है जो परीक्षाओं में आ सकता है। 6 जून 2019 को विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। जयपुर पिंक सिटी आप जानते हैं। ओके, इसके अलावा भी जयपुर में कई बार, कई वर्ल्ड हेरिटेज साइटेड भी हैं, जो आपको मैंने अभी बताया था कि जो पहाड़ी किले थे राजस्थान के 2013 में जिनको विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था, तो आमेर का किला वगैरह भी ये जयपुर में ही है। ओके, इसके बाद आता है 2017 में कुंभ मेला, ठीक है, तो कुंभ मेला को भी विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। कुंभ मेला, मेला भारत में लगता कहाँ कहाँ है, ठीक है, तो एक तो हरिद्वार, उज्जैन, प्रयाग, इलाहाबाद और नासिक, ठीक है, नासिक में ये लगता है, ठीक है, लगभग 12 वर्ष के समय अंतराल में लगता है, तो ये मान सकते हैं कि हर तीसरे वर्ष एक जगह मेला लगता है, ठीक है। तो ये जगह कौन कौन सी है, हरिद्वार, उज्जैन, प्रयागराज, नासिक, ठीक है। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से दिमाग में याद रखेंगे। तो टोटल जो भारत में जो साइट्स हैं वो हैं 39, क्लियर, 39, इस चीज़ को याद रखेंगे। इसके बाद थोड़ा सा हम लास्ट में इसका रिवीजन कर लेते हैं, जिसको हम स्टेट वाइज बता देते हैं, जल्दी जल्दी इसको दो मिनट के अंदर अपन खत्म करने की कोशिश करेंगे। पहला है उत्तर प्रदेश, आगरा का फोर्ट, ठीक है, तो आगरा का फोर्ट उन्नीस सौ तिरासी में, क्लियर, आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी जिसको मैंने बताया, ठीक है, और ताजमहल उन्नीस सौ तिरासी में आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी उन्नीस सौ छियासी में और ताजमहल उन्नीस सौ तिरासी में, क्लियर। तो ये है तीन world heritage site Uttar Pradesh से। उसके बाद आता है महाराष्ट्र में, तो अजंता की केव उन्नीस सौ तिरासी में, सी एस टी दो हज़ार चार मैंने बताया आपको, एलिफेंटा जो मुंबई करीब है उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है, एलोरा उन्नीस सौ तिरासी में। तो अजंता और एलोरा ये दोनों उन्नीस सौ तिरासी में और एलिफेंटा थी उन्नीस सौ सतासी में, चार वर्ष बाद। उसके बाद विक्टोरियन कैथोलिक आर्ट, ठीक है, तो ये दो हज़ार अठारह में। उसके बाद जो अपना था महाराष्ट्र से ही दो हज़ार बारह में वेस्टर्न घाट को, ठीक है, मैंने आपको बताया था कि ये वेस्टर्न घाट चार राज्यों में इधर आता है। ओके, अगला अपना आता है बिहार से, तो बिहार में अपना है आर्कियोलॉजिकल साइट्स नालंदा, महाविहार और उसके बाद बोध गया दो हज़ार दो में, तो दो हज़ार सोलह में नालंदा को और दो हज़ार दो में गया को दिया गया। उसके बाद आता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ नवासी में सांची बौद्ध स्तूप, खजुराहो को उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, और रॉक शेल्टर दो हज़ार तीन भीमबेटका, तो भीमबेटका दो हज़ार तीन आप कैसे याद रख सकते हैं, तीन छः नौ, ठीक है, तो भीमबेटका दो हज़ार तीन, खजुराहो उन्नीस सौ छियासी और बुद्धिस्ट उन्नीस सौ नवासी। सबसे पहले खजुराहो को ही चयनित किया गया था। ओके, चलिए अगला है अपना गुजरात में, तो गुजरात में गुजरात में चंपानेर, पावागढ़, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल पार्क जो था 2004 में, हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद 2017 में दिया गया, रानी की बाव को 2014 में, ठीक है, सोलंकी वंश के समय की ये जल व्यवस्था थी, वही वेस्टर्न घाट गुजरात, ठीक है, 2012। ओके, अगला अपना आता है गोवा, तो गोवा के चर्चों को उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, वेस्टर्न घाट 2012 गोवा में ही आता है, ठीक है। तमिलनाडु मैंने आपको बताया था चोल मंदिर उन्नीस सौ सतासी और 2004 में दिया गया था। महाबलीपुरम के मंदिरों को उन्नीस सौ चौरासी में, क्लियर, उन्नीस सौ चौरासी। माउंटेन रेलवे उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार आठ, ये मैंने आपको तीन जगह बताई थी, ठीक है। तो ये तमिलनाडु हो गया। वेस्टर्न घाट तमिलनाडु में भी आता है, इसलिए दो हज़ार बारह इसको लिख रखा है। ओके, अगला है अपना कर्नाटक, तो कर्नाटक में अपना है पहला ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स हम्पी उन्नीस सौ छियासी, मैंने आपको बताया था, पट्टादकल की पहाड़ियाँ, ठीक है, पट्टादकल का जो आर्किटेक्चर था, क्लियर, तो इसको भी याद रखेंगे उन्नीस सौ सतासी में। हम्पी कहाँ है? उन्नीस सौ छियासी और पट्टादकल उन्नीस सौ सतासी, कर्नाटक, ध्यान रखेंगे दो। ओके, राजस्थान से हैं तीन, पहाड़ी किले दो हज़ार तेरह, जयपुर पिंक सिटी जो है दो हज़ार उन्नीस में दिया गया, और उसके बाद जंतर मंतर दो हज़ार दस, ठीक है, जो सवाई जयसिंह के द्वारा बनवाया गया था। उसके बाद आता है दिल्ली में, तो दिल्ली में तीन है, क्लियर। दिल्ली में कितनी साइट्स हैं? तीन साइट्स हैं। कौन कौन सी? हुमायूं का मकबरा, कुतुब मीनार, रेड फोर्ट, लाल किला। लाल किला दो हज़ार सात, कुतुब मीनार दो उन्नीस सौ तिरानवे और हुमायूं का मकबरा उन्नीस सौ तिरानवे। ओके, अगला है अपना चंडीगढ़ एक, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल ली कार्बूजियर का, ठीक है, मॉडर्न मूवमेंट में। वेस्ट बंगाल में माउंटेन रेलवे, ठीक है, दार्जिलिंग, क्लियर, सुंदरबन उन्नीस सौ सतासी। ओके, हिमाचल प्रदेश में माउंटेन रेलवे और ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, ठीक है, दो हज़ार चौदह में। उड़ीसा सन टेम्पल उन्नीस सौ चौरासी गंगवंश के राजा ने बनवाया था। ओके, अगला है अपना असम, कांजीरंगा और मानस, ये दो हैं उन्नीस सौ पचासी पचासी दोनों का याद रखेंगे, असम की उन्नीस सौ पचासी पचासी। उत्तराखंड में नंदा देवी फ्लावर वैली है उन्नीस सौ अठासी और दो हज़ार पाँच। केरला में अपना वेस्टर्न घाट, क्लियर, और सिक्किम में अपना एक कंचनजंगा नेशनल पार्क। ओके, तो ये थे आपके सेशन। इसमें एक और क्वेश्चन ये बन सकता है, तो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट किस राज्य में है? तो आपको सिंपली दिमाग में याद रखना है कि सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट अपनी है कहाँ? महाराष्ट्र में। ओके, तो ये आप याद रख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अपने कमेंट सेक्शन में सुझाव दीजिए, हमें बताइए। आप लगातार किसी एक विषय की, एक लास्ट में मैं सजेशन आप लोगों को देना चाहूँगा कि आप किसी भी चीज़ के लिए हज़ार बुक खरीदने या समेटने की कोशिश मत कीजिए। किसी एक विषय के लिए किसी एक किताब को ही आप बिल्कुल घोट पीट डालिए। जितना आप पढ़ सकते हैं, जितनी बार पढ़ सकते हैं, यही एक सबसे सस्ता और सरल उपाय है जो आपको किसी भी परीक्षा में सफलता दिलाने के लिए पर्याप्त है। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।